हाय गाइस, bank Nifty और Nifty की एक और फ्रेश वीडियो में आप सभी लोगों का मैं स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में मैं आपको bank Nifty और Nifty का बेस्ट प्रेडिक्शन दूंगा कल के लिए, that means fourteen of June के लिए। इसी के साथ मैंने आ, बताया है कि bank Nifty और Nifty में कौन से ऐसे ऑप्शन ट्रेड हैं जो कि कल शानदार भागने वाले हैं, राइट। देखिए कल के बाद मार्केट लंबा वीकेंड पे चला जाएगा। दैट मींस देखो छुट्टी कब कब है मैं आपको बता दूं, पंद्रह को छुट्टी, सोलह को छुट्टी, सत्रह को छुट्टी बकरीद की, राइट। ये रीजन है। तो अब लंबे वीकेंड से पहले मार्केट कैसा रिएक्शन देता है ये मैंने बताया है। इसी के साथ दो स्टॉक मैंने बताए हैं analysis किए जो कि कल शानदार भागने वाले हैं। अब मैंने आज की एक्सपायर, आज की मैंने वीडियो में, मतलब जो मैंने कल के लिए बनाई, जो मैंने कल बनाई थी आज के लिए वीडियो, मैंने बताया था कि दीपक नाइट्राइट भागेगा। आज दीपक नाइट्राइट पता है कितना भागा है? लगभग पचास रुपए भागा है। उसी प्रकार से दो स्टॉक लाया हूं भैया, शानदार भागने वाले हैं कल। वीडियो को पूरा देखिएगा। बस एक रिक्वेस्ट है, हमारी पीटीएस फैमिली पांच लाख सब्सक्राइबर की होने वाली है, महज ढाई हजार सब्सक्राइबर बचे हुए हैं। तो आप लोग प्लीज सब्सक्राइब करिए और इस मंथ मतलब पांच दिन में, पांच दिन का हमारा टारगेट है कि हमारे जो सब्सक्राइबर हैं पांच लाख कंप्लीट हो जाएं, राइट। तो सब्सक्राइब करिए और पीटीएस फैमिली का हिस्सा बनिए। विदाउट वेस्टिंग टाइम शुरू करते हैं। Bank Nifty के चार्ट पे आ चुका हूं मैं, बट थोड़ा सा मैं आपको बताना चाहूंगा, थोड़ा डिस्कस करना चाहूंगा कि मैंने ये वाली वीडियो में क्या बोला और क्या हुआ। देखो मैंने आपको बताया था कि bank Nifty अगर उछाल देगा तो वहां पे सेल करके चलना है, गैप अप में सेल करके चलना है 50,250 के नीचे। आज क्या हुआ, लगभग गैप अप हुआ और 50,170 के आसपास गया, वहां से bank Nifty all the way गिरा। कहां तक पता है, 49,800, 800 तक। ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट Bank Nifty ने तीन सौ पॉइंट के आसपास का फॉल दिखाया। मैंने यूट्यूब पे पचास हज़ार का, मैंने इस वाली वीडियो में पचास हज़ार का पुट ऑप्शन दिया था जिसने आपको 200 पॉइंट के आसपास का मूव दिया। बहुत ही शानदार यहाँ पे पैसा बना होगा जिन लोगों ने लिया होगा, राइट। अब सुनिए कल के लिए। सो अगेन से मार्केट बड़ा स्टैग्नेंट जोन में है। कल के लिए भी मार्केट 50-50 है, 50% चांस से ऊपर जा सकता, ऊपर जा सकता है, 50% चांस से नीचे जा सकता है। अब क्या लेवल्स होंगे आइए समझते हैं। अप ट्रेंड लाइन के बिल्कुल सपोर्ट पे है और एक स्ट्रेट लाइन के भी बिल्कुल सपोर्ट पे, देख पा रहे हैं इधर इधर, राइट। कल के सेशन में अगर ये सपोर्ट टूटता है will go for fresh sell. That means कब होगा सुन लो, दैट मींस 49,770 के नीचे फ्रेश सेल होगा for the target of target one 49,700, target two 49,600, target three 49,500, target four 49,400, target five 49,300। ये हमारे पांच टारगेट्स हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। ये अगर टूटा तो फिर Bank Nifty तगड़ा गिर जाएगा। अब सुनो, ये जो आपको स्ट्रेट सपोर्ट दिख रहा है ना, ये बॉक्स पैटर्न का, ये पता है कहाँ पे है? ये सपोर्ट है 49,550। रिमेंबर माय पॉइंट, अगर 550 का लेवल टूट जाता है तो 49,300 मजे से आ जाएगा। अगर 49,550 का लेवल टूटता है तो फिर bank nifty में पैनिक क्रैश आएगा, क्योंकि ये जो सपोर्ट है ना स्टेट वाला, ये काफ़ी दिनों से, ये छः तारीख से, सात सॉरी सात तारीख से डिफेंड करते हुए आ रहा है। तो अगर टूटा तो क्रैक आएगा, क्योंकि काफ़ी लोग यहाँ पे स्टॉप लॉस होंगे, जिसकी असल कटेंगे, नीचे यहाँ पे लॉन्ग अनवाइंडिंग होना शुरू हो जाएगी। ठीक है जी, चलिए बहुत बढ़िया। फेरेस सेलिंग तो मैं आपको बता दिया, पैनिक सेलिंग तो बता दिया, राइट। अब समझो एक स्कैल्पिंग कैसे करना है। देखो नॉर्मली क्या हो रहा है आज बैंक, मतलब आजकल bank nifty में स्कैल्पिंग हो रहा है। एक बॉक्स पैटर्न बन चुका है, ऊपर साइड है 50,300 का रेजिस्टेंस, सपोर्ट नीचे है 49,500, पाँच तीन आठ, आठ सौ पॉइंट का रेंज है, इसी में ट्रेडिंग किया जा रहा है। ठीक है, अब सुनिए कल को कैसे कर, कैसे करके चलना है स्कैल्पिंग, क्योंकि स्कैल्पिंग ही होने वाला है, यू नीड टू अंडरस्टैंड। देखो पहला, <coughs> यदि bank nifty हमारा 49,550, 49,550, 49,600 के ऊपर अगर सस्टेन कर, देखो यहाँ पे आता है और अगर एक रेंज बनाता है, सस्टेन करता है, और अगर सस्टेन करने के बाद अगर हाई तोड़ता है, will go for buy for the target of 49,700, target 1, 49,800, target 2, 49,900, target 3, 50,000 हमारा टारगेट 4। क्लियर है जी? ध्यान रखना, क्योंकि इवेंचुअली हर बार यही कर रहा है। देखो नीचे आता है, एक रेंज बनाया, ऊपर चला गया, नीचे आता है, एक रेंज बनाता है, ऊपर चला गया। क्लियर है ना जी? यही चीज यहाँ पे करने वाला है। ठीक है, यहाँ पे क्या होगा दिन पता है, सुन लीजिए। 49,800 का जो C would be very good. ठीक है, current market price nineteen of June का एक्सपायरी रहेगा, हाँ नाइनटीन जून का एक्सपायरी रहेगा। ठीक है, 30 पॉइंट के स्टॉप लॉस के साथ ध्यान रखिएगा। ठीक है जी, ये है हमारे टारगेट। अच्छा, 50,100 तक का भी लेवल दिखा सकता है अगर ऐसा होगा तो, क्योंकि ये ऊपर तक भी पहुंचेगा इवेंचुअली, ये सपोर्ट लेके। ये तो स्कैल्पिंग मैंने वन बता दिया। अच्छा, एक चीज़ मैं आपको थोड़ा बता दूं, मैंने क्या बताया, अगर 49,770 लेवल तोड़ता है तो सेलिंग आएगा। वहाँ पे काम करना, 49,700 का put option would very good, CMP nineteen of June वाली एक्सपायरी, 30 पॉइंट के स्टॉप लॉस के साथ। ठीक है, bank nifty का ये वाला पुट ऑप्शन ले सकते हैं आप कल, राइट। चलिए, बाइंग मैंने बता दिया है, सेलिंग बता दिया है। अब बॉक्स, अब देखो, अब स्कैल्पिंग में सेलिंग कैसे होगा समझते हैं। रेजिस्टेंस के आसपास आज क्या हुआ, आज बिल्कुल स्कैल्पिंग के रेजिस्टेंस पे सेल हुआ, नीचे आ गया, ऑन द मूव हमारा bank nifty नीचे आ गया। कल के सेशन में अगर ऊपर जाता है किसी वजह से, रेंज बनाता है इसके नीचे, will go for short, eventually scalping करेंगे हम। ठीक है, अगर bank nifty दिखता है 50,250, 50,300 के बिलो दिखता है, हम वहां पे सेलिंग करने वाले हैं, ध्यान रखिएगा। ठीक है, इसके नीचे रेंज बनाएगा, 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 लो तोड़ा, will go for short. Clear है जी? कितने के नीचे? 50,250। देखो हालांकि मैं 250 बोल तो रहा हूँ लेकिन एग्जैक्टली 250 पे नहीं मिलेगा। सुनिएगा, जब एक रेंज बनाएगा ना, जब रेंज बनाएगा, जब रेंज का लो टूटेगा तो 200 तक और वन नाइन, वन एटी तक आ गया होगा उस टाइम पे, ठीक है। या जब एक बेरिश हैमर फॉर्म करेगा, जब लो तोड़ेगा उस टाइम तक, तोड़ने तोड़ने तक 200 तक आ जाएगा। तो सेल करेंगे तो टारगेट होगा 50,100, टारगेट 1 50,000, टारगेट 2 49,900, टारगेट 3 एंड 49,800, टारगेट 4 49,700, टारगेट 5। ये हमारे टारगेट्स हैं। यहाँ पे क्या करने का है सुन लीजिए, 50,000 का put option would very good, current market price 30 point का स्टॉप लॉस, 19,000 वाली एक्सपायरी, ध्यान रखिएगा। <coughs> ठीक है जी, चलिए बहुत बढ़िया। स्कैल्पिंग में कैसे बाय सेल करना है सिखा दिया हूं मैं, ठीक है, कि इसके इस, इस देखो सम, सिम, सिंपल सारी बात है, इस बॉक्स पैटर्न के रेजिस्टेंस पे कैसे सेल करोगे बता दिया मैंने, कुछ रिवर्सल देख के, रेंज कंसोलिडेशन का ब्रेकडाउन देख के, इस स्कैल्पिंग जोन के सपोर्ट के आसपास कैसे बाय करना है वो सिखा दिया है, ठीक है। बाकी नॉर्मल स्टैंड लाइन के नीचे तोड़ेगा तो कैसे सेल करना है ये सिखा दिया है, दैट्स इट, ठीक है। बाकी फ्रेश तगड़ा बाय पता कब होगा, शॉर्ट कवरिंग वाला फॉर 50,300 के ऊपर, क्योंकि बॉक्स पैटर्न तोड़ेगा तो तगड़ा बाइंग आ जाएगा। ये मैं कल बताऊंगा मेरे पीटीएस ऐप में, अगर ऐसा हुआ तो कल मैं अपने पीटीएस ऐप में अपडेट कर दूंगा। पीटीएस ऐप के बारे में नहीं जानते मैं बता दूं, पीटीएस ऐप में हमारे 1,23,000 लोग डाउनलोड हैं, ठीक है, मतलब लोगों ने डाउनलोड किया हुआ इसको, <laughs> राइट। ये देख सकते हैं आप। यहाँ पे हम आपको free of cost live market में अपडेट देते हैं, bank Nifty Nifty के लेवल्स देते हैं, चार्ट शेयर करते हैं ताकि लोग सीख सकें हर एक रीज़न, जो मतलब जैसे हर एक रीज़न के क्यों Bank Nifty ऊपर गया, क्यों ये पुट ऑप्शन ऊपर गया, क्यों ये कॉल ऑप्शन ऊपर गया। अब आज ही देखो, आज मैंने लाइव मार्केट में 10:50 पे 49,600 का पुट ऑप्शन का चार्ट शेयर किया। हालांकि उतना मोमेंटम था नहीं, बट फिर भी देखो भाई मेरी जिम्मेदारी है कुछ ना कुछ मैं आप लोगों के काम आ सकूँ। सपोर्ट लाइन सपोर्ट पे था, मैंने साफ साफ बोल दिया था कि देखो भाई ऊपर जाएगा, मानेंगे नहीं। ये 217 से 243 गया, पैसा बना यहाँ पे सभी लोगों का। जिन्होंने ये चार्ट देख के लिया होगा, पैसा बनाया होगा, ये चार्ट देख के समझ भी गए, काफ़ी लोग समझ गए कि जब भी ऐसा पैटर्न बने किसी भी पुट ऑप्शन में, जब भी ऐसा पैटर्न बने वहाँ पे भागता है वो पुट ऑप्शन, सिंपल, लोग कमा भी लिए। आपने कितना प्रॉफिट बनाया मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए। मोमेंटम उतना खास नहीं था इसलिए मैंने ज़्यादा मैं आपको अपडेट नहीं कर पाया, राइट, बट फिर भी पैसा बना, नो डाउट, ठीक है, फिर भी पैसा बना। बाकी आ, मैंने एक 50,300 का कॉल ऑप्शन दिया था, 199 से 217 गया, छोटा मोटा, ठीक है, ये हमारा ये, ये गया था, राइट। बाकी कल मार्केट, अगर मार्केट में मोमेंटम आएगा तो ज़बरदस्त मैं ऑप्शन के chart pattern, candlesticks pattern share करूंगा, निश्चिंत रहिए उसके लिए। पीटीएस ऐप को जरूर डाउनलोड करो, एंड्रॉइड आईओएस दोनों के लिए है, दोनों का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेल कर रखा है, दे रखा है, लिंक पे क्लिक करके डाउनलोड कर लेना। और टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लो, टेलीग्राम पे भी मैंने पता क्या दिया था, मैं आपको दिखाता हूँ। मैंने टेलीग्राम पे दिया था For fifty thousand three hundred का ऑप्शन टू हंड्रेड सेवनटीन से, सॉरी वन नाइन्टी नाइन से टू हंड्रेड सेवनटीन गया। ये यहाँ भी मैंने देखो, मैं, मैं बता दूँ तेईस हज़ार, सॉरी, यहाँ भी मैंने फोर्टी नाइन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का पुट ऑप्शन दिया था, टू हंड्रेड सेवनटीन से टू हंड्रेड फोर्टी थ्री गया, तो इसको भी ज्वाइन कर लो। Fifty seven thousand one hundred subscriber है, राइट। चलिए, तो ये हो चुका क्लियर। ऑल राइट, Nifty जान लेते हैं। Nifty देखो जी वही है, बिल्कुल वही कचड़ा बॉक्स पैटर्न। Nifty में देखो फ्रेश सेल होगा इस, देखो Nifty में भी स्कैल्पिंग है, ठीक है। Nifty का देखो स्कैल्पिंग का रेजिस्टेंस जोन है twenty three thousand four hundred fifty और सपोर्ट जोन है twenty three thousand two hundred, twenty sorry twenty three thousand two hundred, ठीक है। लगभग ढाई सौ पॉइंट के आसपास का रेंज है। <laughs> अब सुनो, अब कल के सेशन में अब अगर इस रेंज का लोअर एंड टूटता तो will go for fresh sell. Range का लोअर एंड कितना है, तेईस हज़ार तीन सौ पचास, तेईस हज़ार तीन सौ पचास के नीचे फ्रेश सेल, तेईस हज़ार तीन सौ, तेईस हज़ार दो सौ पचास, तेईस हज़ार दो सौ बीस के टारगेट के लिए। क्लियर है जी, बहुत बढ़िया। जब Nifty तेईस हज़ार तीन सौ पचास का जो लेवल तोड़ेगा सेलिंग के लिए, वहाँ पता क्या करना है, तेईस हज़ार twenty three thousand three hundred का put option would be very good. Twenty June वाली एक्सपायरी रहेगी करंट मार्केट प्राइस पे, ट्वेंटी फाइव पॉइंट के स्टॉप लॉस के साथ यू कैन कंसिडर इट, ठीक है, समझ गए। अच्छा, Nifty में पैनिक सेल कब होगा, जब ये सपोर्ट टूट जाएगा तगड़ा वाला, ये वाला दो सौ का, ट्वेंटी थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड के नीचे panic sell for the target of twenty three thousand one fifty, twenty three thousand one hundred and twenty three thousand fifty का हमारा टारगेट रहेगा। Target one, target two, target three, ठीक है। चलिए <laughs> बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। हाँ, अब अब थोड़ा सा जान लीजिए सपोर्ट के आसपास कैसे बाय होगा, क्योंकि हर बार क्या है देखो ये सब, ये तगड़ा इंपॉर्टेंट सपोर्ट सपोर्ट है, सपोर्ट है, और यहाँ पे देखो सपोर्ट अगर लेगा, अगर Bank Nifty सॉरी अगर Nifty तेईस हज़ार दो सौ बीस के ऊपर सपोर्ट ले लिया, तेईस हज़ार दो सौ बीस के ऊपर सपोर्ट ले लिया और अगर रेंज बना के ऊपर तोड़ा तो will go for fresh buy, यानी रेंज बना के ऊपर तोड़ने तोड़ने तक हमारा Nifty तेईस हज़ार दो सौ पचास पहुंच जाएगा ऑफ कोर्स। तो टारगेट होगा तेईस हज़ार तीन सौ, टारगेट वन तेईस हज़ार तीन सौ पचास, टारगेट टू तेईस हज़ार चार सौ, टारगेट थ्री, ठीक है। इस केस में ट्वेंटी थ्री थाउजेंड थ्री हंड्रेड का call option would very good, C M P twenty five point का स्टॉप लॉस, ठीक है। ट्वेंटी ऑफ जून वाली रहेगी हमारी एक्सपायरी। गाइस स्टॉक जाने उससे पहले गाइस अगर आप हमारे लाइफ टाइम प्रीमियम ग्रुप में ज्वाइन होना चाहते हैं तो आप लोगों को क्या करना है, सिंपल हमारे अंडर का आपको अकाउंट ओपन करना है, such as Angel Broking, Alice, such as Angel One, Alice Blue और फायर्स।
तीनों में से किसी एक में अगर आपको अकाउंट ओपन करना है, फंड ऐड करना है, ट्रेड स्टार्ट करना है और हमको इस नंबर पर स्क्रीनशॉट शेयर कर देना, देन हम आपको प्रीमियम ग्रुप में ऐड कर देंगे लाइफ टाइम के लिए, जहाँ पे हम आपको क्लासेस देते हैं, ठीक है, चार्ट शेयर करते हैं, live market premium levels provide करते हैं। जैसे कि भाई जैसे चार्ट शेयर करते हैं कि भैया देखो ये वाला पुट ऑप्शन का चार्ट है, तगड़े सपोर्ट पे है, ऊपर जा सकता है, कुछ इस टाइप से। तो आप लोग अकाउंट ओपन करवाइए, अकाउंट ओपनिंग लिंक तीनों का डिस्क्रिप्शन बॉक्स मैंने दे रखा है। स्टॉक्स तीन है, दो है सॉरी, केईसी इंटरनेशनल ऊपर जा सकता है, क्यों? अच्छा, केईसी केईसी इंटरनेशनल में आपको ध्यान होगा, मैंने स्विंग ट्रेडिंग के मैंने इसमें दिया था वीडियो में, ये देख सकते हैं ये वाला, प्लीज़ जाके देखिए। देखो मैं हर वक्त प्रयास करता हूँ आपका पैसा बने, आप सीखें। इस वीडियो में मैंने जो बताया था बिल्कुल वही हुआ है। केईसी इंटरनेशनल बहुत शानदार भागा है। उस टाइम पता केईसी इंटरनेशनल कितने पे था? आठ सात सौ अस्सी नब्बे के आसपास था, सात सौ साठ सत्तर के आसपास। अभी आठ सौ सत्तर का ही लगा दिया, सौ पॉइंट दे चुका है। केसी केसी इंटरनेशनल फ्लैश बाय होगा एट सेवेंटी के ऊपर, बाय ऑन डिप होगा एट थर्टी के आसपास। एच ए एल तगड़ा ऊपर जा सकता है, क्योंकि सुनिए ये काफ़ी दिनों का कंसोलिडेशन का ब्रेकआउट दे चुका है, ठीक है। Fresh buy above five thousand one hundred twenty, buy on dip around five thousand seventy, sorry seventy नहीं, फाइव थाउजेंड फिफ्टी के आसपास बाय ऑन डिप हो सकता है हमारा, ठीक है। This is it. बाकी देखिए मैं ज़्यादा कुछ नहीं बोलना चाहूँगा, बस मैं ना आपको हमारे bank Nifty morning mentorship batch के स्टूडेंट के फीडबैक शो करना चाहूंगा। जरा ये फीडबैक देखिए, लोग कितना लिटरली एंजॉय कर रहे हैं, कितना सीख रहे हैं, सीख के प्रॉफिट बना रहे हैं, राइट? देख पा रहे हैं स्क्रीन के सामने आपका फीडबैक होगा। इसीलिए मैं कहता हूं आपको मेंटरशिप बैच ज्वाइन करना चाहिए। लोग एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन चार बार लोग mentorship, morning mentorship batch join करने कर रहे हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया, लिंक पे क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हो, राइट? That's it. और साफ साफ बोल रहा हूँ, ऐसा नहीं कि लॉस नहीं होता, लॉस होता है भाई। देखो जो अगर ट्रेडर बोलता है कि मैं मेरे को हमेशा प्रॉफिट ही प्रॉफिट होता है, वो झूठ बोल रहा है। लॉस होता है, लेकिन लॉस कितना होता है? पांच हजार, छह हजार। प्रॉफिट कितना होता है इन कंपेरेटिव ऑफ लॉसेस? बीस हजार, चालीस हजार, नब्बे हजार, इस टाइप से। तो देखो लॉसेस तो है मार्केट में, ठीक है। सफल ट्रेडर क्या करते हैं, वो अपने प्रॉफिट का परसेंटेज हमेशा ज़्यादा रखते हैं लॉसेस से, लॉसेस को तुरंत कट करते हैं। ये चीज़ें हैं तो जो चीज़ें आपके सामने है भाई, फीडबैक्स, ठीक है। जल्दी से आ जाओ, मॉर्निंग मेंटरशिप बैच कल नाइन थर्टी से शुरू होने जा रहा है, दैट्स इट, ठीक है। आज के लिए इतना ही। इंस्टेंट अपडेट ला, अब इंस्टेंट अपडेट पाने के लिए मेरे को जरूर फॉलो करें। हम आ, किस पे, सॉरी, इंस्टेंट अपडेट पाने के लिए हमको फॉलो करें इंस्टाग्राम पे, ठीक है। और बाकी यहाँ तक आपने वीडियो देखी है, प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और जितना हो सके भाई प्लीज़ सब्सक्राइब करो। पाँच लाख सब्सक्राइबर आपको कंप्लीट करने हैं। थैंक यू, जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।